बेरिया प्रखंड के राज के मधि विद्याले बेरिया में वर्गतीन के छात्र आसिस कुमार की विद्याले के सिक्षक आर फात ने बुरी तरह से पिटाई कर दी जिससे छात्र गम्ही रूप से जखमी हो गया छात्र किसी तरह अपने घर पहुचा इसके बाद परिज्रों उसके जखम पर हल्दे चुने का लेप लगाया और अस्थाने अस्पताल में भरती कराया अस्थाने मुख्या नवीन ने पूरिस प्रसासन से मामने के जांच कर सिक्षक पर कठोर कारवाई की मांग की है वहें इसका वीडियो सोसल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है तरह के जो एए जो है दूसरा प्रता है इस राप पड़ता है आ उस बिद्धाले के खाला स्टीचर है और पाट ऑर फाट सर देखिए इस बच्चों को किसी तरह जब चोड़ी जो है बच्चों को नहीं दिखाना है वीहार सरकार का अधेस है कि इस तरह बेरहमिस से जो है एक दोब दुश्मन के तरह पिटा गया है देखिए यह जी चुना विश्चापवा दिया है इतना इस जो है निर्दई मास्टर है हम जीला परसाशन से मांग करते हैं कि इस मासूम बच्च्या को जो है इस तरह पिटा गया है विरामिस से उस जो है कला स्टीचर पर अरफात पर जो है करवाई होना चाहिए और उनको निलम्बित किया जाए इस तरह से देख लिजिए इसको जो है हम ले चलेंगे डीम सर को कल डीम सर के पास ही बच्चा जाएगा इस तरह बच्चों को पिटा गया है या कोहीं से ठीक महीं नहीं हुआ है क्या कर बेटा हूस कहा कर र कोन सरकारी राज के मदबीदाला में यह ए बच्चा आ रेड़ीय बजार में आपना में इक्य मोर लखां अरफात कहां कहां मोर लबना है देखा दे लाइ एने इने देखा हैं इने ते ते बढ़िए इने वर लबनाव औरी कहां बढ़ा अबर था फुलल बाव आग क्वाथी से मर ला हम डंटा से आवरीका क्वात ला हम मारत लां तो गोड़ धर लेत प्रण छोड़त ला हम तो हैट्वास्टर से ना बोले हुआ मैं हैट्वास्टर से जागे ना कले है घरे वह ले है तो अभी ते आवा तारे वह बरे कान आई ले है तानी का गड़ियां के बाद है तो रहा कहां बेर लें दिवाई